कि जैसे जैसे महंगाई की दर इकोनॉमी में बढ़ती जा रही है, वैसे के वैसे मोदी सरकार की अयोग्यता, इन इन इनकैपेबिलिटी और इनकॉम्पिटेंस टू हैंडल इकोनॉमी देश के सामने आ रही है। हाँ, मोदी सरकार का एक काम जरूर जोरों शोरों से चल रहा है, पोलराइजेशन की राजनीति, डिसहारमनी की राजनीति, जबकि महंगाई की दर से देश को निजात दिलाने की बात हो, बेरोजगारी की दर को कम करने की बात हो, गिरते हुए रुपये को रोकने की बात हो, वहां पर वो मौन बैठी हुई नजर आ रही है। देश की वित्त मंत्री इसके बारे में कोई टिप्पणी करेगी, पर उन्होंने महंगाई के आंकड़ों को जारी होने के बाद सात ट्वीट किए और सारे ट्वीट उन्होंने NASA के फोटोज बताए देश को कि NASA में जो जो तारे हैं, सौर मंडल है, हवाएं हैं, वो कैसी चल रही है दूसरे ब्रह्मांड के दूसरे तारों पे, दूसरे ग्रहों पे। वित्त मंत्री जी, अच्छी बात है आपके ब्रह्मांड के दूसरी ग्रहों में आपको इंटरेस्ट है, मैं अच्छा लगा ये सुन के, पर हिंदुस्तान में आपका इंटरेस्ट क्यों नहीं है? आज एक बहुत महत्वपूर्ण विषय लेकर हम आपके सामने उपस्थित हुए हैं और जो हमारा मूल शीर्षक है आज की प्रेस वार्ता का, वह है ये जो सात का अंक है, ये भारत सरकार और मोदी जी के साथ चिपक चुका है। अगर हम बात करें मुद्रास्फीति, महंगाई की दर जो कल जिसकी घोषणा हुई वो सात दशमलव जीरो एक प्रतिशत। अगर हम बात करें कि बेरोजगारी की दर सीएमआईई ने निकाली वो सात दशमलव आठ प्रतिशत। अगर हम बात करें एक जनवरी से लेकर अब तक रुपये में कितना हाश हुआ, रुपया कितना डेप्रिशिएट हुआ, तो वो सात प्रतिशत। एक जमाना था, हमारे साथ भी सात का अंक चिपका था 2004 से 14, पर हमने उसको चिपकाया था जीडीपी की विकास दर में। हमारी जो एवरेज ग्रोथ रेट है 2004 से 14 वो सात प्रतिशत से ज़्यादा रही थी। हमने भी सात को लिया था, पर वो लिया था हमने देश की जीडीपी विकास दर में, महंगाई की दर में नहीं, रुपये के हाश में नहीं, जो बेरोजगारी की दर में नहीं। साथियों, कल जो महंगाई दर के आंकड़े घोषित हुए उसके बाद ये प्रतीत होता है कि जैसे जैसे महंगाई की दर इकोनॉमी में बढ़ती जा रही है, वैसे के वैसे मोदी सरकार की अयोग्यता, इन इन इनकैपेबिलिटी और इनकॉम्पिटेंस टू हैंडल इकोनॉमी देश के सामने आ रही है। हाँ, मोदी सरकार का एक काम जरूर जोरों शोरों से चल रहा है, पोलराइजेशन की राजनीति, डिसहार्मनी की राजनीति। जबकि जो महंगाई की दर से देश को निजात दिलाने की बात हो, बेरोजगारी की दर को कम करने की बात हो, गिरते हुए रुपये को रोकने की बात हो, वहां पर वो मौन बैठी हुई नजर आ रही है। मैं कुछ आंकड़े लेके आया हूं और ये सारे आंकड़े भारत सरकार ने जो कल अपनी प्रेस विज्ञप्ति जारी की उसमें से लिए हैं। देश ने पिछले महीने जून 2022 में बेरोजगारी की दर देश में 7.8% थी और 25 लाख, 25 लाख लोगों ने अपनी नौकरी सिर्फ जून 2022 में खोई है। ये मैं नहीं कह रहा, ये CMIE का आंकड़ा है कि 25 लाख लोगों ने सिर्फ एक माह में अपनी नौकरी खोई है। उसके जब नौकरी खो रही है, लोगों की लगातार नौकरी जा रही है, उसमें आग में घी का काम कर रहा है लगातार बढ़ता हुआ महंगाई दर। महंगाई दर लगातार पिछले 33 महीनों से अगर मैं बात करूं तो रिजर्व बैंक का जो मीन टारगेट है 4% उससे ज्यादा है और पिछले 6 महीने से महंगाई की दर रिजर्व बैंक की जो अपर लिमिट है 6% उससे लगातार ज्यादा चल रही है। तो the BJP had brought about a doom with sevens. ये 7 का आंकड़ा उनके अभाग्य को, उनके, उनके अयोग्यता को दर्शाता है। जब रुपया डेप्रिशिएट करता है 7% लास्ट 6 मंथ्स में, रिटेल inflation लगातार 7% से ज्यादा बना हुआ है, अप्रैल में, मई में, जून में लगातार 7% से ज्यादा बना हुआ और बेरोजगारी की दर लगातार 7% से ज्यादा और बढ़ती जा रही है साल महीने दर महीने। और ये सारे जो डाटा पॉइंट्स हैं, ये इन डाटा पॉइंट्स के बावजूद BJP government is in deep slumber, वो कोई इस पे बात नहीं कर रही। एक और, एक और रोचक तथ्य आपको बताना चाहता हूं। जब महंगाई का आंकड़ा आया कल 7.01% रिटेल महंगाई का, मुझे उम्मीद थी कि देश की वित्त मंत्री इसके बारे में कोई टिप्पणी करेगी, पर उन्होंने महंगाई के आंकड़ों को जारी होने के बाद 7 ट्वीट किए और सारे ट्वीट उन्होंने NASA के फोटोज बताए देश को कि NASA में जो, जो तारे हैं, सौर मंडल है, हवाएं हैं, वो कैसी चल रही है दूसरे ब्रह्मांड के दूसरे तारों पे, दूसरे ग्रहों पे। वित्त मंत्री जी, अच्छी बात है आपके ब्रह्मांड के दूसरी ग्रहों में आपको इंटरेस्ट है, मैं अच्छा लगा ये सुन के, पर हिंदुस्तान में आपका इंटरेस्ट क्यों नहीं है? आपने और आपकी सरकार का क्या प्रपोजल है, क्या एक्शन पॉइंट है कि हम इस जो सात परसेंट INFLATION है इससे बाहर आ सके, लगातार गिरते हुए रुपये को डॉलर के मुकाबले रोक सकें, बेरोजगारी की दर जो सात दशमलव आठ प्रतिशत पर है उसको हम नीचे ला सके, इसके बारे में क्या एक्शन पॉइंट है। हाँ, सात ट्वीट जरूर करें NASA की फोटोज का। साथियों, कल जो सीपीआई का डाटा रिलीज किया सरकार ने, उसमें रिटेल INFLATION 7.01 रहा परसेंट रहा और अगर हम अप्रैल, मई और जून इन तीन महीनों का एवरेज देखें तो देश में INFLATION 7.3, 7.3 प्रतिशत है। रूरल INFLATION, जो हमारी ग्रामीण अर्थव्यवस्था है, ग्रामीण क्षेत्रों में जो INFLATION है वो देश के एवरेज से ज्यादा है। देश का एवरेज INFLATION है 7.01% और ग्रामीण क्षेत्रों में INFLATION है 7.9%। मतलब गांवों में महंगाई शहरों से ज्यादा है। ध्यान रखें, महात्मा गांधी ने कहा था भारत गांवों का देश है। हमारे देश की 70% आबादी आज भी गांवों में निवास करती है, जिनके लिए महंगाई दर 7.01% नहीं है, 7.9% है। रूरल अनएम्प्लॉयमेंट रेट, ग्रामीण बेरोजगारी दर, वो भी देश की एवरेज बेरोजगारी दर से ज्यादा है। देश में एवरेज बेरोजगारी दर 7.8% है और ग्रामीण क्षेत्रों में 8.03% है। मतलब शहरों से ज्यादा बेरोजगारी गांवों में, शहरों से ज्यादा महंगाई गांवों में। ये मोदी सरकार का विकास का और आर्थिक अर्थनीति का मॉडल है। फिर आगे चलते हैं, लगातार पिछले 33 महीनों से रिजर्व बैंक का जो मीन टारगेट है महंगाई दर का 4%, उससे हमारी महंगाई दर पिछले 33 महीनों से ज्यादा है। पिछले 6 महीनों से हम हमारी महंगाई दर जो अपर बैंड है रिजर्व बैंक का 6%, उससे भी ज्यादा है। और तो और साथियों, मैं नहीं कह रहा, रिजर्व बैंक का टारगेट है कि जुलाई, अगस्त, सितंबर में महंगाई की दर 7.4% रहने की उम्मीद है। मतलब अभी से भी ज्यादा। ये मैं नहीं कह रहा, ये रिजर्व बैंक का टारगेट है। और फूड INFLATION, खाने पीने की महंगाई 7.75% है और सब्जियों में महंगाई दर है 17.37%। अर्थात पहले हमारी थाली में से रोटी गायब छीनी मोदी सरकार ने आटे पर जीएसटी लगा के। अब उन्होंने सोचा रोटी तो छीन ली पर फिर भी सब्जी तो है अभी, तो सब्जी पर महंगाई दर देश में 17.37%। क्या आप में से किसी की भी वेतन, आय पिछले एक साल में 17% से बढ़ी है, पर सब्जियों की महंगाई दर 17% से बढ़ी है। ये मैं नहीं, भारत सरकार के आंकड़े कह रहे हैं। 25 लाख लोग एक जून, पिछले महीने जून 2022 में अपनी नौकरी खोते हैं। 11,000 लोगों को स्टार्टअप से फायर किया जाता है। ये सारे आंकड़े पब्लिक डोमेन में है। रुपी आज उन्यासी पॉइंट छह छह, seventy nine point six six rupees पर डॉलर पर खड़ा है, 80 कभी भी पार कर सकता है। जीडीपी ग्रोथ रेट अपने निम्नतम लेवल्स पर रखी गई है। और उसके बाद इस सारे इश्यूज में हमारी जो मोदी सरकार है, हमारी वित्त मंत्री हैं, वो इन इश्यूज पे बात नहीं करती है। वो NASA की फोटोज में दूसरे ब्रह्मांडों के रंग पे उनका, उनका फोकस है। इसके और तो और इस सारे आंकड़ों के दौरान एक और चीज निकल के सामने आई कि भारत सरकार ने 47वीं जीएसटी काउंसिल की मीटिंग में 5% जीएसटी आटे पर, दही पर, पनीर पर, छाछ पर, मुड़ी पर लगाने का काम मोदी सरकार ने किया। इस बाबत हमारे तीन सवाल हैं, बड़े स्पेसिफिक सवाल है प्रधानमंत्री जी से। प्रधानमंत्री जी, आपका लोगों को इस महंगाई से राहत देने का क्या फॉर्मूला है, जो लगातार पिछले छह महीनों से महंगाई की दर रिटेल inflation 7% से ऊपर बना हुआ है, उससे लोगों को राहत देने का आपका क्या फॉर्मूला है? क्या आपका महंगाई से लोगों को राहत देने का एक ही फॉर्मूला है कि आटे पर 5% जीएसटी लगा दो? हमारा दूसरा सवाल है कि जब रुपया अपने निम्नतम लेवल पर आ चुका है डॉलर के मुकाबले, जब बेरोजगारी की दर गांवों में 8% से ऊपर पहुंच चुकी है, जब रिटेल inflation 7% पर है, मोदी जी और वित्त मंत्री जी, आप कोई इस पे अपना ब्लूप्रिंट, अपना इन समस्याओं से देश की अर्थनीति कैसे बाहर निकलेगी, इसका ब्लूप्रिंट देश के सामने क्यों नहीं रखते? क्यों मौन व्रत लिए हुए आप दोनों हैं? क्यों इन चीजों पर बात करने से कतराते हैं? तीसरा और महत्वपूर्ण बिंदु साथियों, जब रिजर्व बैंक कह रहा है कि अगले तीन महीने अर्थात जुलाई, अगस्त, सितंबर पिछले छह महीने से भी ज्यादा भयानक होने वाले हैं, क्योंकि पिछले छह महीने में एवरेज महंगाई दर थी 7.3% और आगे के तीन महीने का फोरकास्ट रिजर्व बैंक का 7.4% का है, तो गवर्नमेंट के माइंड में क्या मेजर्स हैं वो देश के सामने क्यों नहीं रखते? हम याद दिलाना चाहेंगे कि जब कॉमन मासेस के लिए, जब मध्यम आय वर्गीय परिवारों के लिए, जब निम्न आय वर्गीय परिवारों के लिए, can government bring relief to them? क्या उनके लिए कोई रिलीफ दिया जा सकता है? क्यों गवर्नमेंट और वित्त मंत्री और प्रधानमंत्री की जो एपेथी है लोगों के प्रति, we expect sympathy not apathy on for the common masses of our country. और लास्ट बट नॉट लीस्ट साथियों, मैं सरकार से आग्रह करूंगा, ईडी, सीबीआई ये लोगों के महंगाई से, लोगों के बेरोजगारी से राहत नहीं दिला सकते, जिसका आप लगातार प्रयोग करते हो। आपको लगता है ईडी और सीबीआई से महंगाई की दर कम हो जाएगी, बेरोजगारी की समस्या खत्म हो जाएगी, उन 25 लाख लोगों को वापस नौकरी मिल जाएगी जिन्होंने पिछले माह सिर्फ एक माह में अपनी नौकरी खोई है। तो CBI and EB are ED are not tools to bring relief. आपको अगर रिलीफ देनी है तो अर्थनीति के टूल्स, मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर्स के द्वारा आप रिलीफ दे सकते हो। अनलेस भारतीय जनता पार्टी इस छोटे मन की राजनीति, इस ईडी और सीबीआई कोई सिर्फ गवर्नेंस का टूल मानने से बाहर नहीं निकलेगी, मुझे नहीं लगता है कि देश के मध्यम आय वर्गीय परिवारों को, निम्न आय वर्गीय परिवारों को लगातार बढ़ती बेरोजगारी, लगातार बढ़ती महंगाई दर, लगातार गिरता रुपया डॉलर के मुकाबले, इन तीनों से राहत मिल पाएगी। इसलिए मैं ये आज की प्रेस वार्ता का जो शीर्षक था वो था Modi government doom of sevens, rising inflation, rising unemployment and falling rupee, and all are having a coincidence of number 7. एक जमाना था कोइंसिडेंस होता था 7 का, पर वो जीडीपी की विकास दर का होता था। आज बात हो रही है रुपया कितना गिरा, 7% पिछले 6 महीने में। बात हो रही है पिछले 6 महीने में एवरेज महंगाई दर कितनी है, 7.3%। आज बात हो रही है जून 2022 में बेरोजगारी की दर कितनी है, 7.8%। So retail inflation soars, so the incompetence of the BJP government.